ओके इस्टुडेंट्स ना एक्सरसाइज 1.6 पहले से बेसिक बता तो आपको मैं बेसिक्स क्या बटा जेको यह ए पावर एंड लिखा हुए बटा जो यह वैल्यू होती है इसे बोलते हैं यह क्या है बेस बटा यह होता है पावर जिसको हम बटा इंडेक्स भी बोल देते है है ठीक है यह वैल्यू बेस और यह पावर इट मीन्स मेल्क्स पोलते हैं प्रोपर्टी जे मटीपलाइ अब प Kollegin पावर्यन्स क्याईक्स प्रॉप UKन पॉट्रकाश का है और फोटेश से दो नंबर्स एक्स्पोनेंशल फॉपर्म आगर अगर टू नंबर्स एक्स्पोनेशल फॉन में पावर्स में है अगर उनका बेस इक्वल है बेस इक्वल है अहीं मतलब एप्वार एप्लस न हो जाएगा थीक है सेकेंड फॉर्मॉला अगर यही वैल्यू डिवाइड में होंगी पावर एप्वाइड बाई तो बटाए यह हो जाएगे कि इसमें ए पावर M, M-N, बट बटाए इसमें condition हो जाएगी कि जो M की value होगी, वो greater than N होना चाहिए बटा, M is greater than N, third formula बटाए कि A power M multiply B power M, अब की बार क्या बटाएगी, अब की बार base different है और power same है, बट इस वाले formula में क्या था बटा, इसमें property में, base equal था, power different थी, और यहाँ power equal है और base different, जब base different है और multiply करेंगे बटा, तो base को multiply करेंगे और power में M आ जाएगा, जो भी दोनों का common power है common index value होगी, वो आ जाएगी बटा, ठीक है, और similarly बटाएगे के लिए यह a power m, divide by b power m, तो बटा, ऐसे ही स्कृत हो, यह हम a divide by b कर लेंगे बटा, और whole power में, जो यह value होगी, common index, common value बटा, वो आ जाएगी बटा, ठीक है, ठीक है बटा, यह हो जाएगा उसके बाद, और बटा, एक formula है, आइटिया बटा, a power minus m आता है, या a power minus n है, तो बटा, इसको positive index में convert करेंगे, के पास यहां, तो negative जब भी आप question solve करेंगे, तो positive power में करके solve करेंगे, बटा, negative power, a power minus n, बटा, इसको लिख सकते हैं, a upon, one upon a power positive n, बटा, a power positive n, और अगर बटा, यह आ जाए कि, a upon b, whole power minus n आगे, बटा, देखो, यह तो बटा, कोई integer है, और यह क्या है, कोई fraction, बटा, यह integer है, और यह fraction है, अगर integer की power में negative, बटा, उसको इस whole power positive n, ठीके, बटा, समझ आगे, आपको यह, उसके बाद, एक और formula रिखते है, बटा, जैसे, बटा, यह, a power m, और multiply b power n के लिए होगा, same, बटा, यह, a upon b, whole power m, multiply a upon b, whole power n, बटा, से, जब base equal है, तो power n हो जाएगी, तो a upon b, whole power m, plus n होगे, बटा, और next, बटा, यही value, a upon b, whole power m, और divide a upon b, whole power n आता है, बटा, same, बेस है, power different है, बटा, बटा, क्या हो जाएगा, a upon b, upon m, minus n, बटा, अब एक formula आता है, बटा, इहां जाएगे, देखो, a power m, upon n, a power n, बटा, इसको लिख सबता हुँँए, a power m, और whole power 1 upon n, बटा, a power m, whole power 1 upon n, बटा, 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 बटा लेजी, 1 upon n है, इसको लिख सबता हुँए, यह, We nuai, इस देखुए, Karen, यहां से देखो मैंने क्या दिखा है अगर होल पावर वन अपॉन एम है यह यहां जाएगा और इसके अंदर यह रिखेंगे एपावर इस टाइप से यह कुछ फॉर्मुले बटा यह आपको लर्न करने होंगे और इस पर बेस्ट कुछ पॉस्चिन में आपको करवांगा चीच है बटा एक्सरसाइज 1.6 कुश्चन नमबर 1 इन कुश्चन नमबर 1 फाइं बिटा लिखा है वर फाइं मतलब फर्स पार्ट में लिखा है 64 पॉल पावर वन बाई 2 बिटा अब इसको सिंप्लिफाइग कैसे करोगे बिटा देखो आपको करने इसके जो यह बेस बिटा 64 है इसके फ इसको मैं एक पावर अगर 2 लिखता हूँ मिटा तो यह 1 अपॉन 2 बेटा इसको लिख सकता हूं मैं एक पावर 2 मौल्टीप्लाई 1 अपॉन 2 बिटा 2 से 2 cancelled हो गया एक पावर 1 का मतलब बिटा 8 हो जाएगा एक तो बाटा यह मैधन हो गया दूसरा मैधन बाटा यह हो जाए जैट जाएगा ऑपन 322 को कि बहुक्त कुझा इससे कि तुछ से डिवाइड यह जो को से डिवाइड किया ऑस पर हो टू से डिवाइड कि यह गया वन फोर है इस लएक प्ञेट को में चुनको गुट है की किवह जब हम फैक्टर करण करें हैं द्लाइने इस अपाइप से आपको करेंगे लुए इस ही ताइप से आपका आता है second part 32 whole power 1 by 5 बटा अब 32 के factors करेंगे आप देखो यह होगे बटा 32 के factors करेंगे बटा यह हो जाएगा 2 power 5 और multiply 1 by 5 5 cancel out by 5 बटा और 2 power 1 it means answer will be 2 okay बटा third part in this exercise third part 125 whole power 1 by 3 2100 25 के factor करेंगे बटा 5 multiply 5 multiply 5 whole power 1 by 3 it means 5 power 3 multiply 1 by 3 3 cancel out by 3 it means 5 power 1 is equal to 5 I hope you are understood because question number 2 बटा फास्ट पार्ट इसमें लिखे है बटा कि 3 9 power 3 y 2 बटा आप 9 के factor करेंगे 9 के factor बटा होते हैं 3 multiply 3 और whole power 3 by 2 it means 3 power 2 multiply 3 by 2 बटा 2 से 2 cancel out हो जाए गा ये और लिखेंगे आप 3 power 3 it means 3 multiply 3 multiply 3 multiply 3 बटा 3 power 3 का मतलब है 3 को आप 3 times multiply करेंगे it means 27 हो जाए बटा तो ये complete हो गया उसके बाद सेकेंड पार्ट देखें बटा सेकेंड पार्ट के according 32 whole power 2 upon 5 बटा ये ज्यान से देखना आप तो 32 के factor अभी हमने किये थे 2 power 5 और multiply 2 power 5 बटा 5 से 5 cancel out 2 power 2 it means 2 multiply 2 is equal to 4 are you understand बटा ना थार्ड पार्ट इं थार्ड पार्ट बटा 16 whole power 3 by 4 तो 16 का बटा कितनो हो जाएगा 2 power 4 और multiply 3 power 4 4 cancel out by 4 it means 2 power 3 it means 2 multiply 2 multiply 2 is equal to 8 okay बटा and 4th part 125 whole power minus 1 by 3 125 whole power minus 1 by 3 तो बटा 125 के दर में फैक्टर करूंब बटा ये हो जाएगा 5 power 3 whole power 1 by 3 it means 5 power 3 multiply minus 1 upon 3 बटा ये हो लु बटा अबनर र्याीक्टे एशफ़ एer ये हो अबनर सीर का इं ये Sometा पार बटा 5 बटा ये येन सीर का दार मानर्ट इं पाष़ ये सीर का इं पाष़ whip ड़िटा UPष़ बटा इं पाष़ इं आर बटा आ दार्या सीर CC आसीर के लु आर्ट वर पावर त्री वाई टू मल्टिप्लाई टू पावर वाई थी बड़ा आप यह चेक करो कि मल्टिप्लाई में है एक्स्पोनेशल पॉम है जगर बेस इक्वल होगा तो पावर एड़ करेंगे इस टू पावर टू बाई 3 Vertee 3 पलस वन बाई 5 बड़ा यह ब्रैक इब ब्रेक ष cannabis रिकेंगे आ तू पावर डेको 3 और फाइव का एल श्वर कितना होता है 15 भी सब्सक्राइब और इस टू पावर 13 अपॉन 15 लैंग 2 अन्दरेंद बेटा सेकेंड पार्ट वन अपॉँन थी एक्क्रथी फोल पावर सेवन दो को आप लिख नो वन पावर सेवन वरक ल offenders सकते हो कि बिल्ट बंब बंस पार्ट में यह समय से हैं के सब्लेस Sekt वान एक्टों टरीप हो जाएगी और 3 पावर 3 होल पावर 7 तो 1 पावर 7 मींस 1 और 3 पावर ये बटा 3 मुल्टिप्लाई 7 इच मेंस 1 अपॉन 3 पावर 21 बटा इसके लिए एक आइडेंटिटी बता दूंगा आपको अगर ये आइडेंटिटी रहें थी बता ये आप नोट डाउन कर लेंगे तो इस आइडेंटिटी की अपॉर्डिंग मैंने ये इसके बाद थर्ड पार्ट थर्ड पार्ट बता क्या है देखिए आप 11 अपॉन सोरी 11 पावर 1 बाई 2 और अपॉन 11 पावर 1 बाई 4 बटा जो बता हुँ बेटकों यहां 11 पावर 1 ब्रट डिवाइड 11 पावर 1 बाई 4 जब डिवाइड में क्या हो जाएगी पावर अब इस किवारेवन 191 बधान लिकुए बबेस विखेंगी पॉल देवाइड में पावर सब्ड़ेट ओ जाएगी अब क्या करेंगे बिश्ड बेटा है एलेवल हो गया टू और फॉर का एल्सियम कितना हो जाएगा फॉर टू टू जा फॉर टू बन्जा टू और यह माइनस वन हो गया इसका मतलब यह हो गया कि 11 पावर टू माइनस वन वन अपॉन अब आपको मैं कुछ असाइन्मेंट दूबा करने के लिए वह आप करेंगे सेविन पावर वन बाई टू मल्टिप्लाई एट पावर वन बाई टू बिटा अब आप यह देखो बिटा दोनों वेल्यू हैं तोनों बेस डिफ्रेंट है बट पावर इक्वल है जब बेस डिफ करेंगे और पावर को बटा एक बार लिखेंगे आप इट मींज सेवन एट जाप फिफ्टी सिक्ट बटा और होल पावर वन बाई टू हो जाएगा बटा यह हो गया सॉलूशन बटा